हेलो एवरीवन, आज हम Array Playlist का क्वेश्चन नंबर 18 करने वाले हैं। इजी लेवल का क्वेश्चन है, Leetcode नंबर 724। ठीक है, अब क्वेश्चन का नाम है Find Pivot Index। ठीक है, it has been asked in Amazon and Adobe। ठीक है, और इस क्वेश्चन को इक्विलिब्रियम पॉइंट से भी जानते हैं, मतलब काफ़ी पॉपुलर है इक्विलिब्रियम पॉइंट नाम से। गीक्स फॉर गीक्स में भी ये क्वेश्चन है, लेकिन उसमें क्वेश्चन का नाम है find the equilibrium point of the array. ठीक है, तो पहले देखते हैं क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन समझते हैं and then we will start the solution. Okay, तो इसका इनपुट और आउटपुट देख के क्वेश्चन समझ लेते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन ये कहता है कि आपको एक गिवन अरे है, ठीक है, आपको इक्विलिब्रियम पॉइंट निकालना है और इक्विलिब्रियम या तो Pivot Index। तो Pivot Index का मतलब क्या हुआ कि एक ऐसा इंडेक्स, एक ऐसा इंडेक्स उस अरे का जिसके लेफ्ट साइड का सम, ठीक है, और जिसके राइट साइड का सम दोनों इक्वल हो। ठीक है, इसको इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है, एक्सक्लूडिंग this. ठीक है, स्ट्रिक्टली लेफ्ट और स्ट्रिक्टली राइट एलिमेंट्स का सम इक्वल होना चाहिए। तो इसका आंसर आ रहा है, इस इनपुट का आंसर है 3, थर्ड इंडेक्स। देखते हैं कैसे, 0 1 2 3 4 5। ठीक है, देखते हैं कैसे 3 आ रहा है इसका। ठीक है, तो बोलता है कि Pivot Index ये है, चलो ठीक है, देखते हैं इसके लेफ्ट का सम निकालते हैं, 1 प्लस 7 प्लस 3 11 हो गया। इसके राइट का सम निकालते हैं, 5 प्लस 6 11, करेक्ट। ठीक है, तो सबसे पहला Pivot Index लेफ्ट साइड से जो मिला वही आपको रिटर्न करना है। तो आपको 3 मिला Pivot Index, तो आपका आंसर इसीलिए 3 है। ठीक है, क्योंकि थर्ड इंडेक्स के लेफ्ट साइड का सम और थर्ड इंडेक्स से राइट साइड का सम दोनों इक्वल है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करना अब स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखा जाए तो काफ़ी आप सिंपली सोच सकते हो उसको ऐसे कि आप किसी भी इंडेक्स में अगर मान लो खड़े हो जाते हो, फॉर एग्जांपल आप इस इंडेक्स में मान लेते हैं खड़े हो, ठीक है, अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि आपके लेफ्ट साइड का सम क्या है, यहाँ से यहाँ तक का सम क्या है, ठीक है, तो आप बता सकते हो, राइट। कैसे बता सकते हो? आप जब तक 3 पे आए होगे आप क्यूमुलेटिव सम निकालते रहना, 1 8 11, 6 17 हो जाएगा, 22 हो जाएगा, 28 हो जाएगा। तो आपने क्या किया, एक क्यूमुलेटिव सम बना लिया, ठीक है, एक अरे बना लिया जिसमें क्यूमुलेटिव सम है। तो अगर मैं आपसे किसी भी वक्त क्वेश्चन करता हूँ कि भाई इंडेक्स नंबर 3 में, इंडेक्स नंबर 3 के लेफ्ट साइड में कि लेफ्ट साइड में जितने एलिमेंट्स हैं उनका सम क्या है। तो आप क्या करोगे, आप क्यूमुलेटिव सम वाले अरे का index number three minus one, sorry index number two का मैंने पूछा ना, तो इसके जस्ट पहले वाले इंडेक्स का वैल्यू रिटर्न कर दोगे एट। और सही बात भी है, इन दोनों को सम करोगे तो देखो एट आता है। ठीक है, देखते हैं ऐसा हर बार करेक्ट होता है कि नहीं। मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि इंडेक्स नंबर फोर के लेफ्ट में जितने एलिमेंट्स हैं उनका सम बताओ। तो इंडेक्स नंबर फोर पूछा है ना, तो फोर से एक कम थ्री का, ये थ्री इंडेक्स है, ये फोर है, ये फाइव है, टू है, वन है, ज़ीरो है। तो इंडेक्स नंबर फोर का पूछा ना, तो क्यूमुलेटिव सम अरे में फोर से एक कम दैट इज थ्री का आंसर, थ्री का वैल्यू बता दो, वही होगा उसका आंसर सत्रह। देखते हैं सत्रह है कि नहीं। Six plus three nine plus seven sixteen plus one seventeen, बिल्कुल करेक्ट। इसका मतलब एक क्यूमुलेटिव अगर आप अरे बना के रख लो तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, तो आप इजीली लेफ्ट साइड का सम तो बता दोगे। ठीक है, चलो ये समझ में आ गया कि हाँ लेफ्ट साइड का सम मैं बता सकता हूँ किसी भी अरे का, मैं एक क्यूमुलेटिव सम निकाल लूँगा। ठीक है, अब मान लो मैं आपसे पूछता हूँ कि किसी भी इंडेक्स में खड़े रहो, अगर आप मान लो आप यहाँ खड़े हो, मैं आपसे पूछता हूँ कि राइट साइड का सम बताओ, ठीक है, तो कैसे निकालोगे? तो राइट साइड का सम तो और भी सिंपल है। आप एक काम करो, आप टोटल सम निकाल लो इसका। ठीक है, आप टोटल सम निकाल लो, कितना है टोटल सम? अट्ठाईस है। ठीक है, आपको पता है कि आपके लेफ्ट साइड का सम क्या है, जैसे ये इंडेक्स है ना थ्री, इसके लेफ्ट साइड का सम क्या है? एट है, आपने यहाँ से निकाल लिया। और आपको पता है कि टोटल सम ट्वेंटी एट है। ठीक है, तो टोटल सम में से लेफ्ट वाले को घटा देंगे तो बचेगा क्या? ये पार्ट है ना, है, ये पार्ट बचेगा। देख रहे हो, मैंने टोटल सम में से लेफ्ट पार्ट को हटा दिया क्योंकि आपको लेफ्ट पार्ट का वैल्यू पता है, यहाँ से आप निकाल लोगे। ठीक है, तो टोटल सम में आपने क्या किया, लेफ्ट वाले पार्ट का वैल्यू निकाल लिया, लेफ्ट में जितने भी एलिमेंट्स हैं क्यूमुलेटिव एरे से, यहाँ पर आपको मिल गया एट है, माइनस कर दिया एट को, तो देख रहे हो जब माइनस किया तो इतना पार्ट बचा है ना, ये वाला पार्ट बचा सिर्फ, मतलब आपके पास अभी इतना का सम आपने निकाल लिया ट्वेंटी एट माइनस एट करके। लेकिन मुझे स्ट्रिक्टली राइट साइड का चाहिए ना, ये थ्री को मैं इंक्लूड नहीं कर सकता, तो मैं क्या करूँगा, जो थ्री थ्री को माइनस कर दूँगा, माइनस जिस इंडेक्स का मैंने आपसे पूछा है तो उसको माइनस कर दूँगा, नम्स ऑफ वो इंडेक्स। ठीक है, तो देखते हैं कितना आता है, twenty eight minus eight minus nums of I that is three. ठीक है, ट्वेंटी एट माइनस इलेवन कितना हो जाएगा, सत्रह।
तो देख रहे हो आपने क्वेश्चन को काफ़ी आसान कर दिया है। अब आपको बस एक क्यूमुलेटिव सम निकाल लेना है, ठीक है। एक अरे बना लोगे जिसमें क्यूमुलेटिव सम हम लोग डाल लेंगे और टोटल सम निकाल लेंगे, है ना। ये दोनों की मदद से हम किसी भी इंडेक्स में खड़े होकर लेफ्ट साइड का सम और राइट साइड का सम, एलिमेंट्स का सम निकाल सकते हैं, ठीक है। एक बार फिर से एक और एग्जांपल लेते हैं ताकि फिर से क्लियर हो जाए, ठीक है। ओके, इसको हटाते हैं, ये हटा दिया, ठीक है। आपने क्यूमुलेटिव सम निकाल लिया। मैं आपसे पूछता हूँ कि मुझे, अ, index number three, index number three, ये वाला इंडेक्स, सॉरी, ठीक है, इंडेक्स नंबर थ्री का लेफ़्ट का सारा एलिमेंट्स का सम चाहिए और राइट का सारा एलिमेंट का सम चाहिए, ठीक है। तो इंडेक्स थ्री के लेफ़्ट का सारा एलिमेंट्स का सम तो यहाँ से मिल जाएगा, देख रहे हो यहाँ पर क्यूमुलेटिव सम से इलेवन हो गया, यानी कि लेफ़्ट सम एल एस मान लेते हैं इसको, ठीक है, इलेवन। और इंडेक्स थ्री के राइट साइड का सम चाहिए, तो कैसे निकालेंगे? अभी बताया था मैंने थोड़ी थोड़ी देर पहले कि आपको पूरा अरे का सम तो पता ही है, ये आपको पूरा अरे का सम तो पता ही है, डेट इज़ ट्वेंटी एट। उसमें से आपको अभी लेफ़्ट साइड का भी सम का सम पता चल चुका है, ये वाला है ना, ये पार्ट भी पता चल चुका है, तो ये हटा लेते हैं, है ना। तो राइट सम कैसे निकलेगा, टोटल सम ट्वेंटी एट में माइनस लेफ्ट सम को माइनस कर दिया, एल एस को माइनस कर दिया, ठीक है, ओके। और हमें इस इंडेक्स को भी एक्सक्लूड करना ना, सिक्स को भी तो एक्सक्लूड करना पड़ेगा, माइनस नम्स ऑफ उस इंडेक्स का जिस आई में भी हमें, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, twenty eight minus L S कितना था ग्यारह, माइनस नम्स आई कितना है सिक्स, तो ये हो जाएगा ग्यारह। तो देख रहे हो एल एस ग्यारह है, आर एस भी ग्यारह है, मतलब यही हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट है, है ना, सिक्स। इसको थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये सिक्स ही हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट निकला। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, टोटल सम निकाल लेंगे। दूसरा काम क्या करेंगे, क्यूमुलेटिव, अ, अरे निकाल लेंगे, क्यूमुलेटिव सम निकाल लेंगे एक अरे में, और इसको फिर ऐसे फॉर्मूले से निकाल लेंगे। ज-, जैसे ही हमें अप-, अपना एक Pivot Index मिलेगा उसको हम रिटर्न कर देंगे उसी वक्त, ठीक है। तो ये तो आप समझ गए होगे, काफ़ी ईजी है, अ, बहुत ईजिली बना भी लोगे। बट एक चीज़ आप ये सोचो, क्या आपको स्पेस की ज़रूरत है? ये ओ ऑफ एन जो आप स्पेस ले रहे हो क्यूमुलेटिव अरे, इसकी आपको ज़रूरत है?
देखो इसकी आपको ज़रूरत, आप बिना इसके भी बना सकते हो, देखते हैं कैसे। तो अभी हमने क्यूमुलेटिव सम वाला अरे हटा दिया है, मतलब हमें ऑक्सिलरी स्पेस नहीं लेना है। कभी-कभी एग्जाम, अ, इंटरव्यू में पूछते भी हैं कि ओ ऑफ वन स्पेस में बना कर दिखाओ इसको, ठीक है, एक्स्ट्रा स्पेस आपको नहीं लेना है। तो ठीक है, देखते हैं कैसे करेंगे। देखो आपके पास टोटल सम तो अभी भी है, बस क्यूमुलेटिव अरे ही गया ना आपके हाथ से। अब क्यूमुलेटिव अरे में क्या होता था, आप जिस इंडेक्स पे खड़े हो उसके लेफ्ट साइड में जितने एलिमेंट्स उसका सम होता था, ठीक है। तो आप जब ट्रैवर्स कर रहे हो ना नम्स अरे में, नम्स वाले नम्स में, जब आप इसमें ट्रैवर्स कर रहे हो तब आप एक वेरिएबल रख लो जिसमें आप क्यूमुलेटिव सम ऐड करते चल रहे हो, है ना। तो जैसे मान लो, आप ऐसे मान लो कि अगर आप अभी जस्ट इंडेक्स आई पर आए हो, ठीक है, मतलब इंडेक्स थ्री पर आए हो, मान लेके, मान के चलते हैं इंडेक्स थ्री पर आए हो, और आपने एक वेरिएबल बना रखी थी सी एस नाम से, क्यूमुलेटिव सम के नाम से, उसमें आप सारे एलिमेंट्स ऐड करते चल रहे थे, ठीक है। तो पहले आपने वन ऐड किया होगा, फिर सेवन ऐड किया होगा, फिर थ्री ऐड किया होगा, तो क्या हो गया होगा, इलेवन हो गया होगा, ठीक है। अभी मान लेते हैं आप इंडेक्स नंबर आई पर आए, थ्री पर आए, ठीक है। तो अब आप इंडेक्स थ्री पर आए तो आप चेक करोगे ना कि ये, आप इंडेक्स आई के लेफ्ट साइड के सारे एलिमेंट्स का सम और इंडेक्स आई के राइट साइड के सारे एलिमेंट्स का सम इक्वल है कि नहीं। तो इंडेक्स साइड के, मतलब इंडेक्स आई के लेफ्ट साइड के सारे एलिमेंट्स का सम देखो क्यूमुलेटिव सम में स्टोर्ड है, क्योंकि आप ऐड करते हुए चल रहे थे, ठीक है, क्यूमुलेटिव सम में। तो यानी कि लेफ्ट साइड का सम इज इक्वल टू क्या हो गया, क्यूमुलेटिव साइड का सम, मतलब क्यूमुलेटिव सम, ठीक है। लेफ्ट साइड के सम क्या हो गया, क्यूमुलेटिव सम। अब बस हमें क्या निकालना है अब, राइट साइड का सम, ठीक है। तो राइट साइड का सम कैसे निकालेंगे वही भी देख लेते हैं। राइट साइड का सम क्या होगा, ये टोटल जो सम है आपका, ये टोटल आपका सम है, ठीक है। इसमें मैंने क्यूमुलेटिव सम माइनस कर दिया, तो क्यूमुलेटिव सम मेरा ग्यारह है ना अभी, मतलब हमने ये माइनस कर दिया, ये पार्ट, ये पार्ट हमने हटा दिया, चलो ठीक है। लेकिन याद करो अब हम इंडेक्स आई में ना तो स्ट्रिक्टली राइट हैंड साइड का सम चाहिए, तो मतलब इंडेक्स आई को भी हटाना पड़ेगा, ठीक है, तो ये भी हटाना पड़ेगा। तो मतलब टोटल सम में हमने क्या हटाया, क्यूमुलेटिव सम हटाया और नम्स ऑफ आई को भी हटा दिया, ठीक है, तब जाके मुझे राइट सम मिला। तो देखते हैं कितना आएगा, twenty eight minus cumulative sum eleven है माइनस नम्स आई सिक्स है, ये आ जाएगा, हम्म, आपका इलेवन आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखो C S is equal to is equal to R S है, है ना, तो आपका index I is equal to three ही है इक्विलिब्रियम पॉइंट, ठीक है। देखो हमने कुछ किया नहीं, बस जो क्यूमुलेटिव अरे वाला स-, अ, जो क्यूमुलेटिव सम वाला जो अरे था ना उसको हटा के एक वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं उसको, है ना, बस एक वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं।
ऐड करते जा रहे हैं वैल्यू को, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा था यार, मतलब इसको अभी कोड करेंगे तो और, और क्लियर लगेगा आपको, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव अरे ना लेकर मैं एक क्यूमुलेटिव वेरिएबल से बनाऊंगा, क्योंकि जनरली एग्जाम में, इंटरव्यू में यही पूछते हैं कि ओ वन स्पेस में बना के दिखाओ इसको, ठीक है। तो चलिए कोड करते हैं इसका। तो एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं फिर से। Find Pivot Index, एक आपको अरे दिया रहेगा नम्स जिसका नाम है, आपको Pivot Index निकालना है। तो Pivot Index का मतलब बता दिया है कि एक ऐसा इंडेक्स जिसके, जिसके स्ट्रिक्टली लेफ्ट में जितने एलिमेंट्स हैं ना उनका सम और स्ट्रिक्टली राइट में जो एलिमेंट्स हैं उनका सम इक्वल होना चाहिए, ठीक है। Return the left most pivot index, मतलब जो सबसे पहला Pivot Index आपको मिल जाए लेफ्ट से राइट में मूव करते वक्त, आपको वही रिटर्न कर देना है, और अगर आपको नहीं मिलता तो माइनस वन रिटर्न कर दो, ठीक है। और हाँ देख रहे हो similar question Geeks for Geeks में भी है एक जिसका नाम है इक्विलिब्रियम पॉइंट नाम से है, ठीक है। It has been asked in Adobe and Amazon, और दो और कंपनी है Radius नाम से और एक Coupang नाम से, जापानीज कंपनी है, तो उसमें पूछा जा चुका है क्वेश्चन, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करते हैं जैसे समझाया था, ठीक है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। पहले तो एन निकाल लेते हैं सबसे, जो हमेशा करते आते हैं हम स्टार्टिंग में। फिर एक सम नाम का वेरिएबल जिसमें हम सम को स्टोर कर लेंगे, तो for int and x in nums sum plus is equal to x, ठीक है। ये सी प्लस प्लस का एक अच्छा शॉर्टकट तरीका है, मुझे अच्छा लगता है ऐसे लिखना। आप normal for I is equal to zero ऐसे भी करके भी लिख सकते हो, ठीक है। ये हमने टोटल सम निकाल लिया, ठीक है। और अभी मैं क्या करूँगा, एक सी एस नाम का वेरिएबल बनाऊंगा जो जिसके मैं क्यूमुलेटिव सम ऐड करता चलूँगा, ठीक है। तो मुझे क्यूमुलेटिव अरे की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। For int I is equal to zero, I is less than N, I plus plus, ठीक है। अब देखो मैंने क्या बोला कि सबसे पहले तो मैं चेक कर लूँगा कि क्या मेरा जो क्यूमुलेटिव सम है, ठीक है, मैंने क्या बोला था लेफ्ट सम ही मेरा क्यूमुलेटिव सम होता था, तो इंट लेफ्ट एल एस मान लेते हैं इसको, ठीक है, क्यूमुलेटिव सम, ठीक है। L S is equal to is equal to क्या मेरा L S is equal to is equal to right sum. तो राइट सम कैसे निकालेंगे, मैंने बताया था ना, sum minus cumulative sum minus जो करंट एलिमेंट है वो, है ना। तो L S is equal to is equal to R S है, अगर है तो यही मेरा Pivot Index है, तो आई को मैंने इधर ही रिटर्न कर देंगे, और ऐसा नहीं है तो आगे बढ़ेंगे और क्यूमुलेटिव सम को अपडेट करते चलेंगे, plus is equal to nums of I, ठीक है। और अगर हम इस लूप से बाहर निकल गए और हमें कभी भी इक्विलिब्रियम इंडेक्स नहीं मिला तो हम रिटर्न क्या करेंगे, माइनस वन, ठीक है। जैसा बताया था बिल्कुल वैसे ही कोड भी किया है, इसको एक बार सबमिट करके देख लेते हैं।
सारे पास हो गए हैं, सबमिट कर देते हैं। Great, we have solve this question and we have passed all the test cases. I hope आपको समझ में आया हो। कोई भी आपको डाउट होता है तो आप क्वेश्चन रेज करो, कमेंट सेक्शन में डालो, I try to help you out. So see you guys in the next video. Thank you.